गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स बच्चों आज हम लोग सेप्रिमेंटरी का चैप्टर फिफ्ट नम्मर का चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं इसका नाम है दा हैपी प्रिंस इस चैप्टर को लिखा है ओसकर वाइल ने कि अचली एक सिटी था और उस ञिटी में एक स्टेचू लगा हुआ था बहुत उपर और यह स्टेचू था उसके पर गोल्डन कलर का पानी चड़ा हुआ था और उसकी आइस गोल्ड की बनी हुई थी उसके यह जो तलवार है इसका सौर्ड इसका जहां पे तलवार पकड़ी आती है इस जगे पर रूबी पत्थर भी लगा हुआ था तो आईए पढ़ते हैं High about the city City के बहुत उपर a tall column एक लंबा सा इस्तंब था एक लंबा सा खंभा था इस जो दा Statue of the Happy Prince और उसी के उपर Happy Prince का Statue भी था He was gilded all over with thin leaves of fine gold उसके उपर पानी चड़ा हुआ था सोने का और पत्ली पत्ली पत्तियां भी fine gold मतलब सूने की लगी हुई थी For eyes He had two bright sapphires और आखों के लिए दो चमती हुई नीलमढी भी थी And a large red ruby glued on his sword hilt और एक बड़ी लाल रंग का ruby पत्तर जो होता है वो उसके sword hilt sword hilt का मतलब होता है यह जहाँ पे तलवार पकड़ी जाती इसको कहते है इस पर एक ruby पत्तर भी लगा हुआ था One night there flew over the city a little swallow एक रात एक swallow में सोता है एक पक्षी होता है यह देखे पक्षी उड़ रहा है एक पक्षी होता है इसको कहते है आबाबील एक रात एक छोटा सा आबाबील पक्षी जो है उस city पर उड़ रहा था उस सहर को पर round मार रहा था His friends had gone away to Egypt six years before उसके जितने भी friends थे वो छे साल पहले Egypt चले गए थे Egypt कहा है Egypt मतला मिस्र यह country है But he had stayed behind लेकिन जो अबाबील पक्षी था वो पीछे चुड़ लिया था Then he decided to go to Egypt 2 इसलिए उसने भी Egypt जाने का निश्चाए कर लिया था All day long he flew पूरे दिन वो उड़ता रहता था And At a night time he arrived at the city और रात के समय वो सहर में पहुच जाता था Where shall I put up? He said उसने कहा किसने आबाबील पक्षी ने कहा खुश से कि मैं कहां पर बैठ हूँ I hope the town has made preparation मुझे ऐसा लगता है कि town अभी prepare हो रहा है इसलिए मैं कहां पर बैठ हूँ Then he saw the statue on the tall column इसलिए तब जो है उसने जो है एक statue देखा Happy Prince का एक लंबा सा खंभा देखा I will put up there He cried उसने बोला वो चिल लाया It is a fine position with plenty of the fresh air वो एक बहुत अच्छी जगा है जहाँ पर बहुत अच्छी हावा भी मात्रा में मुझे मिलेगी So he alighted इसलिए वो नीचे उत्रा just between the feet of the happy prince Happy Prince के feet पैरों के बीचों बीच में यानि कि यहाँ पर I have a golden bedroom उसने बोला कि मेरे पास एक golden bedroom भी है मतलब मैं कहा पर रहूँगा एक golden bedroom में रहूँगा He said softly to himself उसने खुद से धीरे से कहा As he looked around और उसने चारों तरफ देखा and he prepared to go to sleep और उसने सोनी की तयारी कर ली But just as he putting his head under his wings लेकिन जैसे ही उसने अपने पंको में अपने सर को छुपाया A large drop of water fell एक बड़ी बूंद पानी की उसके उपर गिरी on him उसके उपर What a curious thing ये कौन सी चीज है He cried वो चिलाया There is a not single cloud in the sky आसमान में तो एक भी बादल नहीं है The stars are quite clear तारे भी साफ दिखाए दे रहे हैं and bright चमक भी रहे हैं and yet it is raining और फिर भी बरसात हो रही है Then another drop fell तभी दूसरा drop भी उसके उपर गिरा अब ऐसा क्यों हो रहा है यह हम लोग कल के वीडियो में जानेंगे ठीक है आज हम लोग के वर इतना ही बाद पढ़ेंगे Good day